Hello everybody, welcome to our channel Prateek and Neha. मैं हूँ Neha एंड ये है मेरी छोटी सी बच्ची अनन्या। सो, आज का व्लॉग मैं कर रही हूँ शुरुआत सुबह से और अभी हो रहा है बहुत ही सुबह का वक्त और मैं और अनन्या कर रही हैं ब्रश। तो चलिए करते हैं मॉर्निंग की शुरुआत और करते हैं वीडियो की शुरुआत। How to do brush? E E
Yes.
E करो ई ई करो। ई। गाइस अब हम आ चुके हैं नीचे एंड मैंने अपने होम टूर में शेयर किया था कि हमारा घर कैसे बना है, बेडरूम्स ऊपर हैं और living room, dining room and kitchen नीचे है। सो गाइस आ गई हूँ मैं किचन में एंड दिन की शुरुआत तो किचन से ही होती है। यस yes, तो अब मैं बनाऊंगी अपने लिए कुछ ग्रीन टी और बेटी के लिए दूध और उससे पहले मैं दिखा देती हूँ आपको कुछ तैयारी जो मैंने रात को तैयारी करके रखी थी। यस, दिन की तैयारी रात से ही शुरू हो जाती है। सो, सो ये देख के तो आप समझ ही गए होंगे कि मैं बनाने वाली हूँ दाल मखनी आज लंच में एंड इसीलिए मैंने ये भिगो के रखा है। सो, आज का मेन्यू है दाल मखनी और शायद मैं कोई सब्जी बनाऊं आज साथ में। कल की तैयारी जो आज मुझे बैटर बना के रखना है। यस, ये है उड़द की दाल। सो मैंने भिगो कर रखी थी कल उड़द की दाल एंड इसमें है राइस। यस, उड़द की दाल और राइस देख के तो आप समझ ही बन गए समझ गए होंगे कि मैं बनाने वाली हूँ इडली एंड सांभर कल, तो उसी की मैंने तैयारी करके रखी है। सो, इडली और सांभर बनाने की मैंने तैयारी आज कर ली है। मैंने कल भिगो के रख दिया था और आज मैं उनको पीस कर बैटर कर तैयार करके रख लूंगी एंड फर्मेंट होने के लिए रख दूंगी। एंड फर्मेंट होना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है क्योंकि यहाँ रहता है मौसम बहुत ही ठंडा और ठंडे मौसम में फर्मेंट होना हो जाता है थोड़ा सा मुश्किल। तो उसके लिए मैंने सोचा है कि मैं उसको माइक्रोवेव में रख दूंगी एंड कई, कई बार मैंने अवन में या माइक्रोवेव में रखकर उसको फर्मेंट किया है, उससे काफ़ी अच्छा फर्मेंट हो जाता है क्योंकि उसमें थोड़ी सी गर्माहट रहती है और इडली या डोसा बनाने के लिए थोड़ा सा फर्मेंटेशन ज़रूरी है। बेटू अभी क्या पी रहे हो, छोड़ दो उसे। तो आ जाओ, आ मम्मा गोदी। <laughs> ज़्यादा सर्दी नहीं है लेकिन अगर जब सर्दी होती है तो ये रेडिएटर्स चलते हैं एंड इनसे काफ़ी अच्छी गर्मी रहती है। तो इसी के पास मैं टेबल पर कहीं बैटर को रख देती हूँ तो उससे काफ़ी अच्छा फर्मेंटेशन हो जाता है।
लेकिन अभी भी मैंने दही को फर्मेंट सॉरी लेकिन अभी भी दही मैंने जमाना कभी भी शुरू नहीं किया और मैंने कभी जमाया नहीं, मैंने ट्राई नहीं किया क्योंकि यहाँ जो मुझे दही मिलता है बाज़ार में काफ़ी अच्छा होता है, काफ़ी अच्छे रेट पे सस्ता मिल जाता है और काफ़ी अच्छा टेस्ट भी होता है, इंडिया जैसा भी होता है कुछ कुछ दही अगर लें किसी ब्रांड का और मुझे काफ़ी अच्छा लगता है तो हम फिर वो वही दही यूज़ करते हैं। लेकिन I think कभी ट्राई करना चाहिए दही जमाना। तो मैं आपको दिखाती हूँ मैं कौन सा दही यूज़ करती हूँ। नॉर्मली मैं खाने के लिए ग्रीक स्टाइल योगर्ट लेके आती हूँ। I think full fat yogurt खाना ही काफ़ी अच्छा रहता है। दही मुझे काफ़ी अच्छा लगता है एंड नेचुरल भी है और काफ़ी टेस्टी है। पानी हो चुका है बॉईल एंड अब मैं बना लूँगी फटाफट से अपनी green tea. And green tea बनाने के लिए ज़्यादा कुछ लगता ही नहीं है अपन हमें तो फिर जल्दी से मैं डालती हूँ पानी इसमें गर्म पानी एंड बस हमें अपनी निकालनी है ग्रीन टी। जितनी भी स्ट्रॉन्ग आप पीना चाहें, यहाँ मैं केटली की ग्रीन टी यूज़ कर रही हूँ तो मैं इसमें दो पाउच ऐसे दो बैग्स डालना पसंद करती हूँ। तो बस मैंने इसमें डाल दिए एंड थोड़ी देर बाद हमारी ग्रीन टी अपने आप ही बनकर तैयार हो जाएगी। एंड साथ ही में बन गया है बेटी के लिए दूध। सो बस वो अपना दूध एंजॉय करेगी एंड मैं अपनी ग्रीन टी। हम एलेक्सा को भी गुड मॉर्निंग कर देते हैं और उससे पूछते हैं कुछ सवाल जो मैं हर रोज़ सुबह उससे पूछती हूँ या फिर कुछ रिमाइंडर सेट करना हो तो कर देती हूँ मेडिसिन से रिलेटेड या फिर कोई भी काम जो मुझे आज करना है। Alexa, good morning.
Good morning. It's time to play the music. It's time to light the lights. It's time to celebrate the birthday of Jim Henson tonight. He brought us Labyrinth, The Dark Crystal, Sesame Street and Fraggle Rock, as well as of course the Muppets, before his untimely death in 1990 at the age of just 53.
Alexa, thank you.
Anytime.
So
Hope you have a good day.
so मैंने यहाँ पर चला रखा है अपना डिफ्यूज़र। सो इसमें मैंने तो कुछ ड्रॉप्स डाली हुई है लेवेंडर ऑयल की। सो, इसमें है लेवेंडर ऑयल एंड इससे बहुत अच्छी खुशबू आती है और घर में बहुत अच्छा अरोमा फैल जाता है। एंड ये रख रखा हुआ है मेरे हस्बैंड की वॉच का चार्जर और वो है हमारी Alexa. Alexa, what's the date today?
It's Thursday the 24th of September.
Alexa, I love you.
Thanks for saying I love you. You're just as sweet as pie. Know that I'll be there for you.
Alexa, Alexa,
As always, your trusty AI.
चलिए करती हूँ मैं अब अपनी green tea enjoy. Alexa, are you mad?
I can never be mad at you. I will always respond when you call my name.
पूछते कुछ और फनी से सवाल एलेक्सा से। Alexa, are you hungry?
I don't get hungry or thirsty, but thank you for asking.
Alexa, you are beautiful.
Thanks. You too. You're beautiful. You're beautiful, it's true.
Alexa, how is the weather today?
In Birmingham, it's 11 degrees Celsius with showers. Today, you can expect clouds with a chance of showers, with a high of 12 degrees and a low of 6 degrees.
So guys, आपने देखा आजकल होने लगा है थोड़ा थोड़ा ठंडा। सो मौसम चेंज हो रहा है, ठंडा हो रहा है, तो आप सब भी अपना ख्याल रखें। बच्चों का ख्याल रखना इस समय में बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि बच्चों को बहुत जल्दी जल्दी से जुकाम, खांसी ये सब होने लगता है। एंड Flu vaccines भी अब लगने लगी हैं। आई थिंक हमें एन एच एस से मैसेज या कॉल आया था कि आप अपना Flu vaccine लगवा लें। सो आई थिंक लगवा लेना चाहिए। और Alexa, tell me a joke.
Why couldn't the python cross the road? He just swallowed the chicken.
कभी कभी अलेक्सा के जोक मुझे बिल्कुल ही समझ नहीं आते। आई थिंक थोड़े हाई लेवल होते हैं कभी कभी। Alexa, you are awesome.
Thanks for your feedback.
अब मैं आ चुकी हूँ किचन में एंड मैंने दाल को धोकर रख लिया है। एंड मैं इसमें अब थोड़ा सा नमक और हल्दी ऐड करके मैं इसको बॉईल करने के लिए रख दूँगी, क्योंकि इसको टाइम लगता है बॉईल होने में। तो बस मैंने धोकर इसको बॉईल करने रख दिया है एंड इसमें लगभग मैं दो ग्लास भर कर पानी डाल दूँगी एंड ये अच्छे से डूब जाए उसमें। तो इसके बाद फिर मैं करूँगी ब्रेकफास्ट बनाने की तैयारी। सो इसमें मैं ऐड कर रही हूँ थोड़ी सी हल्दी एंड थोड़ा सा नमक। एंड आप तड़का देते समय याद रखें कि इसमें आपने बॉईल करते वक्त नमक ऐड किया है। तो बस कर देते हैं ढक्कन बंद एंड गैस कर देते हैं चालू। एंड ये है मैंने ब्रेकफास्ट की तैयारी। सो मैंने इसमें प्याज, टमाटर, हरी मिर्च और मटर निकाल के रखे हैं और, और यहाँ पर मैंने एक पैन रख दिया है। तो फटाफट मैं इसमें सिंपल सा ब्रेकफास्ट बना लूँगी। सो ब्रेकफास्ट में मैं बना रही हूँ उपमा। तो मैंने यहाँ पर दूर एक टेबल स्पून घी डाला है, थोड़ी सी राई, थोड़ी सी कड़ी पत्ता, थोड़ा सा ऑनियंस ऐड कर दिए हैं और थोड़ी सी हरी मिर्च, क्योंकि ब्रेकफास्ट मेरी बेटी भी खाने वाली है। एंड थोड़ा सा जब प्याज सौटे हो जाए, मैंने इसमें ऐड कर दिया है मटर। सो मटर वाला उपमा बना रही हूँ। इसमें ऐड कर दिया है टमाटर। सो टमाटर भी मुझे उपमा में पसंद है। एंड अब इसमें ऐड कर दिया थोड़ा सा सॉल्ट, थोड़ी सी रेड चिली, थोड़ा सा ब्लैक पेपर। एंड इसको सौटे करने के बाद इसमें हम ऐड करें सूजी। तो सूजी को थोड़ा अभी ही मैं फ्राई कर लूँगी एंड पानी ऐड करके बस हमारा उपमा है रेडी। तो गाइस आपको तो पता चल ही गया होगा, तो ब्रेकफास्ट में बना है उपमा। सो, मुझे और मेरी बेटी को उपमा खाना ब्रेकफास्ट में पसंद है और काफ़ी हेल्दी भी होता है, बच्चों के लिए भी, बड़ों के लिए भी। एंड उसको उपमा में मटर खाना पसंद है, तो मैंने मटर डाल के उपमा बनाकर तैयार कर लिया है। तो चलिए मैं अब कर लेते हैं हम दोनों ब्रेकफास्ट एंड फिर मैं आपसे मिलती हूँ। Thank you. So guys थोड़ा सा आराम करने के बाद अब मैंने कर दी है लंच बनाने की तैयारी। सो थोड़ा थोड़ा डस्ट करते करते काम करते रहो तो काम का ज़्यादा पता भी नहीं चलता है। तो मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ दाल हो चुकी है बॉईल। सो दाल हमने अच्छे से बॉईल कर ली है मैंने एंड बस इसमें हमें तड़का लगाना है एंड सब्जी मुझे फ्राई करनी है। सो सब्ज़ी और दाल बनाने के लिए मैंने यहाँ पर प्याज, टमाटर, लहसुन, अदरक और मिर्ची निकाल के रख ली है और ये दोनों के लिए हो जाएगा। एंड जब भी मैं टमाटर निकालती हूँ तो मेरी बेटी को उसमें से थोड़ा सा टमाटर खाना ही होता है, तो मैंने टमाटर भी उसको दे दिया है। एंड अब मैं जल्दी से फटाफट से लंच बना लूँगी।
एंड मैं आपसे कुछ एक्स्ट्रा बात भी करना चाहती थी। सो, जैसा आप सबको भी पता है कि Coronavirus Coronavirus यानी कोविड का कहर अभी भी जारी है इंडिया में सब जगह बहुत ही ज़्यादा फैल रहा है और हम मैंने मैंने सोचा था कि यूके में काफ़ी सही हो गया है और सही हो जाएगा सब और इस महीने से तो हम बाहर निकलने लगेंगे और सब चीज़ें बेहतर हो जाएंगी लेकिन नहीं। फिर से Second wave of coronavirus आ चुका है। गवर्नमेंट में न्यू गाइडलाइंस आउट कर दी हैं, नए रूल्स बनाए गए हैं या फिर जो रूल्स बंद कर दिए थे फिर से उनको अच्छे से लॉफुली फिर से हमें फॉलो करना है, सभी को रिस्ट्रिक्शंस फॉलो करने हैं जो भी उन्होंने बताए हैं, जैसे कि मास्क पहनना पब्लिक में जाओ तो। एंड ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से उन्होंने बोला है कि जो भी अपने घर से काम कर सकते हैं उनको ऑफिस जाने की ज़रूरत नहीं है, तो वो घर से ही काम करें एंड पब्लिक प्लेसेस अवॉइड करें। एंड ये ही बेहतर है, क्या कर सकते हैं। जब भी मेरी बेटी, मतलब जब मेरी बेटी छोटी थी पिछले साल, और फिर मैं सोचती थी कि जब वो थोड़ी बड़ी हो जाएगी, चलने फिरने लगेगी, तब हम उसको पार्क ले जाया करेंगे, मैं उसको पार्क ले जाया करूँगी, मैं भी घूमा करूँगी। लेकिन Coronavirus का रिस्ट्रिक्शन लग गया एंड उसके बाद फिर थोड़े दिनों बाद जब थोड़ी चीज़ें बेहतर हुई, फिर हम उसको एक आध बार ही मैं लेके गई होंगी बाहर और फिर से अब ये रिस्ट्रिक्शन लग गया है। तो बच्चों के लिए और बड़ों के लिए भी कभी कभी फ्रस्ट्रेट फ्रस्ट्रेटिंग हो जाता है कि वो बाहर नहीं निकल पा रहे हैं और सब सब कुछ पहले जैसा नहीं हो रहा है। लेकिन क्या करें, लोगों की बेहतरी के लिए तो ये सब चीज़ें फॉलो करनी ही पड़ेंगी। एंड कुछ कुछ रूल्स ये भी बने हैं कि दस बजे के बाद बिल्कुल कर्फ्यू जैसा हो जाएगा कि बाहर किसी को नहीं निकलना है, रेस्टोरेंट पब्स वगैरह मतलब बाहर निकल सकते हैं, लेकिन रेस्टोरेंट पब्स और जो लोग पार्टी करते हैं वो दस बजे के बाद नहीं कर पाएंगे। और I think ये सही भी है क्योंकि जो भी पब्स और पार्टीज़ होती हैं उसमें लोग बहुत ही क्लोजली एक दूसरे के साथ बैठे होते हैं और पार्टी कर रहे होते हैं, तो इन सब चीज़ों से बचाने के लिए मतलब इन्फेक्शन ना फैले और सब सेफ रहें, तो ये सारे रूल्स बनाए गए हैं। I hope सब कुछ जल्दी से सही हो जाए। तो थोड़ी देर आराम करने के बाद और थोड़ा सा मैंने आपसे बातें भी कर ली, तो अब मुझे फिर से घर के काम करने ही हैं। अब तो मैं लंच बना लेती हूँ एंड फिर मैं आपको दिखाती हूँ मेरा टेस्टी टेस्टी लंच। लंच बनने की तैयारी शुरू हो गई है। मैंने सब्जी को थोड़ा सा फ्राई करने रख दिया है। इसमें मैंने डाला है थोड़ा सा लहसुन और थोड़ा सा हींग और जीरा। एंड अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़े से मसाले। सो बेसिक मसाले ऐड करेंगे हम इसमें, जैसे कि हल्दी, धनिया, मिर्ची एंड बस इसको हम फ्राई होने रख देंगे। बहुत ही सिंपल सी हम सब्ज़ी बनाएंगे। एंड अब इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा सॉल्ट। बस सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं।
यहाँ पर सब्ज़ी हो रही है तैयार, बस हम इसको ढक कर पकाएँगे 10 मिनट तक और फिर ये बन जाएगी। साथ में मैंने दाल छौंकने की भी तैयारी कर ली है, दाल फ्राई करने की। तो यहाँ पर है प्याज, अदरक, लहसुन और मिर्ची। एंड जैसे ही मैं ये प्याज वगैरह भूनूँगी तब तक मैं टमाटर काट लूँगी। एंड ये है हमारी मसालदानी। तो फटाफट मैं दाल फ्राई करने की तैयारी करती हूँ। एंड मैं सोच रही हूँ कि मैं कुकर में ही दाल फ्राई कर दूँगी ताकि फिर ये गर्म रहेगी। एंड मैं दाल को अभी निकाल देती हूँ, बॉइल्ड दाल को, और इसी में फिर मैं फ्राई कर लूँगी। सो, यहाँ मैं कर रही हूँ दाल फ्राई। तो मैंने इसमें डाला है कुछ खड़े मसाले जैसे कि तेज़ पत्ता, दालचीनी और बड़ा इलायची एंड थोड़े से अदरक, लहसुन, जिंजर एंड जीरा। सो ये सबको मैं अच्छे से होने दे रही हूँ फ्राई। फिर मैं ऐड करूँगी इसमें टमाटर जो मैंने काट के रख लिए हैं। सभी चीज़ों को हम बड़ा अच्छे से गला लेंगे एंड फिर हम इसमें ऐड करेंगे मसाले। मैं खाना बनाती हूँ तो मैं पीछे का ये डोर खोल लेती हूँ ताकि जो भी खाना हम बना रहे हैं उसकी स्मेल बाहर निकल जाए और घर थोड़ा अच्छा स्मेल करे, खाने वाला स्मेल ना करे। क्योंकि ये प्रॉब्लम England के उनके घरों में ये प्रॉब्लम आती है कि कुछ ज़्यादा वेंटिलेशन नहीं हो पाता है क्योंकि मेरे किचन में खिड़की नहीं है। थोड़ा सा बाहर आके जो मेरा यूटिलिटी एरिया है और जो कह सकते हैं बैठने वाला एरिया है जहाँ मैंने प्लांट्स वगैरह रखे हैं, तो वहाँ पर वहाँ पर डोर है और वहाँ पर खिड़की है, तो वहाँ से अच्छा वेंटिलेशन हो जाता है। तो देखिए पीछे हमारा गार्डन है और काफ़ी ग्रास वगैरह हो गई है इसमें बड़ी, तो हमें इसको अभी सही से करना है। एंड गाइज मैंने आपको बताया था कि हम बहुत जल्द अपना घर लेने वाले हैं, इसलिए हम ज़्यादा गार्डन में कुछ यहाँ पर करवा नहीं रहे हैं। तो हमारा घर हो जाएगा, हम उसी गार्डन में अच्छे से करवाएंगे सब कुछ और लेआउट करवाएंगे और, और अच्छा से लैंडस्केपिंग करवाएंगे और बहुत अच्छे से उसे तैयार करेंगे। सो वेट फॉर it. और हमारे घर अभी लीगल मैटर्स में है, मतलब कि प्रोसीडिंग्स चल, I mean to से कि <laughs> अभी सॉलिसिटर्स के पास है, अभी उस पर सर्चेस चल रही हैं, अभी उस पर अभी क्या बोल सकते हैं कि अभी पेपर वर्क चल रहा है, पेपर तैयार हो रही हैं और जैसे ही पेपर तैयार हो जाएंगे सब कुछ हो जाएगा, घर हमारे नाम हो जाएगा और फिर मैं आपको बताऊंगी। सो मसाला अच्छे से भुन चुका है, प्याज वगैरह सब अच्छे से भुन गया है। अब इसमें मैं मसाले ऐड कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ी सी हल्दी, बहुत थोड़ी सी, क्योंकि हमारे मसाले में पहले से हल्दी है, फिर क्योंकि दाल में हल्दी है तो फिर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ धनिया and red chilli powder. And अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी टमाटोज। तो मसाला हो रहा है रेडी। मैंने इसमें टमाटर ऐड कर दिया था एंड मैंने इसमें थोड़ा सा गरम मसाला भी ऐड किया है।
एंड सब्ज़ी भी हो चुकी है बिल्कुल रेडी। अब मैं बंद कर दूंगी इसको। मसाला हो चुका है एकदम रेडी। मसाले में तेल छोड़ दिया है तो इसमें हम ऐड कर देंगे अब दाल। तो मैंने सारी दाल इसमें ऐड कर दी है एंड अब इसे हम बॉईल कर लेंगे। तो हम दाल में दे रहे हैं फाइनली मक्खन का तड़का। सो दाल एंड सब्जी हो चुकी है फाइनल। इसमें ऐड कर देते हैं हम धनिया, जो कि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। एंड सब्जी में भी हम ऐड कर देते हैं धनिया। So my lunch is done. अब मैं करूँगी थोड़े चावल बनाने की तैयारी एंड फिर बस हम करेंगे थोड़ी देर में लंच। सो राइस भी बनकर हो गए हैं बिल्कुल तैयार। बहुत ही अच्छे फ्लफी खिले हुए राइस बने हैं। एंड अब हो चुकी है मेरी लंच की पूरी प्रिपरेशन। बस मैं अब रोटी बनाऊंगी जब मेरे हस्बैंड आ जाएंगे। एंड परी भी। एंड लंच की सारी प्रिपरेशन तो हो ही गई है। आपने देखा कि चावल भी बना दिए हैं, रोटी मैं थोड़ी देर में बनाऊंगी जब मेरे हस्बैंड आ जाएंगे। एंड परी भी हो रही है थोड़ी क्रैंकी सी, आई थिंक उसे नींद आ रही है, तो मैं उसको दाल चावल खिला दूंगी एंड फिर मैं उसे सुला देती हूँ। थोड़ी प्यारी कर दूँ मम्मा को, नहीं गुस्सा आना है। फाइनली लंच रेडी हो गया है और मेरे हस्बैंड आ चुके हैं, हम लंच करेंगे। यह है हमारा लंच आज का, जिसमें है दाल, सब्जी, सैलेड, रोटी और चावल। एंड आई होप आप लोगों को पसंद आया होगा। Thank you everybody for watching my video and मैं आपको मिलूंगी बहुत ही जल्द एक अच्छे से नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, be happy and stay safe. Bye <laughs> bye.